नमस्कार, मैं विजय कुमार साहब एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ एग्ज़ाम की CLUB में। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 7 का English रीडर बुक का ये चैप्टर 4, जहाँ पे आज हम लोग पढ़ेंगे Hard to believe, यानी कि विश्वास नहीं होता है ना। कुछ अब इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, कुछ अमेजिंग फैक्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। Share some amazing fact with your classmate, है ना, कुछ अमेजिंग फैक्ट को, है ना, कुछ ऐसे तथ्य, कुछ ऐसे बातें जो कि अमेजिंग हो, ठीक है, ऐसी चीज़ों को आपको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, ठीक है। तो आप खोजिए नेट से, आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है, आपको आसानी से मिल जाएगा, है ना, यूट्यूब से या तो फिर, अम, गूगल से, कहीं से भी आप सर्च कर सकते हो और उसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। One morning, one morning when mummy was opening a new packet of detergent powder, एक दिन सुबह को मम्मी क्या कर रही थी, जो डिटर्जेंट का पाउडर है, डिटर्जेंट पाउडर है, one morning when mummy was opening a new packet of detergent to wash Monty's dirty uniform. एक दिन क्या हुआ, सुबह को मम्मी जो डिटर्जेंट पाउडर का पैकेट है उसे खोल रही थी, और किस, किस लिए खोल रही थी, मोंटी का यूनिफॉर्म को धोने के लिए। A small booklet peeped out of it. अब उसमें उसने क्या दिखा, एक जब झाँक के देखी तो उसमें क्या दिखा, एक बुकलेट दिखा, एक छोटा सा फॉर्म दिखा, है ना, कागज़ का पन्ना। Mummy handed it to Monty. Mummy ने उसको क्या, क्या किया, मोंटी को दे दिया। Monty was very happy, Monty बहुत खुश हुआ टू सी इट, उसे देखकर। There was a puzzle which she had to solve. उसमें क्या था, पजल था, कुछ क्वेश्चन थे, उसको उसे सॉल्व करना था। The company promised a mystery gift for children who would win the contest. अब उसमें क्या था, कंपनी जो है, मतलब घड़ी डिटर्जेंट का जो कंपनी मान लीजिए, उसने, या फिर जो सर्फ डिटर्जेंट का जो कंपनी है, उसने क्या किया था, प्रॉमिस किया था कि वो उनके एक मिस्टीरियस गिफ्ट देंगे जो उसमें जीतेगा ना उस कॉन्टेस्ट में, ठीक है, उस कॉन्टेस्ट में। By every Sorry, by evening Monty had searched the answer for all the question of the puzzle. शाम तक क्या हुआ, मोंटी ने सारे क्वेश्चन के आंसर्स ढूंढ लिए शाम तक, ठीक है, उस पजल का। Was work out quite fast, है ना, क्योंकि वो जल्दी करना चाहता था इसलिए वो बहुत ही जल्दी उसने खोज लिया। Monty asked her daddy to send it to the company address and it was sent. और वो क्या किया, अपने पापा के पास गया और उनको बोला कि डैडी इसको कंपनी में सेंड कर दो, ठीक है। उसको फिर वो उसके पापा क्या कर दिए, उसको सेंड कर दिए। 15 day later Monty received her mystery gift. अब 15 दिन बाद मोंटी को उसका मिस्टीरियस जो गिफ्ट था वो मिल गया। अ ब्यूटीफुल लिटिल बुक, वो क्या था, एक छोटा सा बहुत ही सुंदर बुक था। It was full of interesting fact, उसमें बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स थे। पिक्चर्स, मोंटी वाज एक्साइटेड, और उसमें जो पिक्चर्स थे वो बहुत ही एक्साइटेड थे, ठीक है, जिसे देख करके मोंटी एक्साइटेड हो गया। That weekend Monty head mistress announced a competition on amazing fact. अब उसी वीकेंड, उसी वीक में क्या हुआ था, उनकी जो हेड मिस्ट्रेस यानी कि जो प्रधान अध्यापिका है उनकी, उन्होंने क्या किया था, एक कंपटीशन का अनाउंसमेंट किया था। उस कंपटीशन का नाम क्या था, amazing fact. Each class had to made a presentation, सभी क्लास के बच्चे अपना अपना प्रेजेंटेशन बनाने लगे, मतलब बना लिए थे। The best 3 selection were then put on school display board. अब उसमें से जो बेस्ट 3 सिलेक्शन होने थे, मतलब जो बेस्ट 3 लोगों का जो फैक्ट रहेगा उनका नाम क्या किया जाएगा, स्कूल के डिस्प्ले बोर्ड में डिस्प्ले किया जाएगा, यानी कि स्कूल में उनका नाम चिपकाया जाएगा। जहाँ पे नोटिस बोर्ड होता है वहाँ पे, या फिर, अ, बड़े स्कूलों में क्या होता है, नोट, अ, डिस्प्ले बोर्ड होता है, जहाँ पे बच्चों के जितने भी कुछ, या फिर क्लास में जितने भी हम लोग काम करते हैं या कुछ अच्छा काम रहता है उसे हम लोग वहाँ पे डिस्प्ले करते हैं, दिखाते हैं सब बच्चों को। Monty selection was also there, Monty का सिलेक्शन भी उसमें हुआ। अब यहाँ पे देखिए कौन कौन सा अमेजिंग फैक्ट हुआ जिसके कारण, मतलब उन बच्चों ने कौन कौन सा अमेजिंग फैक्ट लिखे थे उसमें जिनके कारण उनका नाम डिस्प्ले बोर्ड में आया, ठीक है। तो कॉन्टेंट्स जो तो एक था उसमें क्या था, winged vectors. A stolen parrot was brought to the court as a witness in New Delhi.
एक चोरी किया हुआ तोता को दिल्ली के कोर्ट में लाया गया। It could identify its real owner, वो अपने जो रियल ऑनर है यानी जो असली मालिक है उसे पहचान सकता था। कैसे पहचानता था? Repeating the name of her children, उसके बच्चों का वो नाम को बोलती थी, ठीक है, जिससे उनको उसको पहचान लिया गया। In 1936 a hen was trapped in a crate when a violent storm destroyed the town. Uh, 1936 की बात है, ये 1936 की बात है। एक मुर्गी जो है वो क्या हुआ था, कैरेट में फंस गए थे, एक टोकरी में फंस गई थी। क्यों फंस गई थी? एक बहुत ही खतरनाक एक स्टॉर्म आया था, एक तूफान आया था, जिसके कारण पूरा, अ, वो शहर डिस्ट्रॉय हो गया था और उसमें वो मुर्गी क्या हो गई थी, फंस गई थी कैरेट में, ठीक है। ऑफ गेन्सविल जॉर्जिया, ठीक है, जो गेन्सविल है जॉर्जिया देश में, वहाँ की यह घटना है। 47 डेज लेटर, 47 दिन बाद इट वाज रेस्क्यूड, 47 बा-, दिन बाद उस मुर्गी को निकाला गया, बचाया गया। And it had survive by eating its own egg, और वो कैसे जिंदा थी 47 दिन तक, अपने ही अंडे को खा करके वो जिंदा थी। चलिए देखते हैं अब कॉन्टेस्टेंट, कॉन्टेस्टेंट 2 का miracle man. Francesco Lentini of Sicily Italy, ठीक है, ये इटली की घटना है, ये भी इटली का एक तथ्य है। एक व्यक्ति है फ्रांसिस्को लेंटिनी, ठीक है, वाज अ मास्टर म्यूजिशियन, ये बहुत ही अच्छा म्यूजिशियन थे। He lived in the 1930, ये 1930 की बात है ना, ये, ये 1930 में वहाँ, अ, ये जीवित थे 1930 तक, ये 1930 तक की बात है, है ना, जब ये 1930 में रहते थे। He was a famous soccer player, ये एक बहुत ही फेमस सॉकर प्लेयर है। सॉकर यानी कि फुटबॉल जो हम लोग खेलते हैं ना, soccer. He had 3 legs, उनकी 3 पैर थे। And that was a great advantage for him as a player, और उन्हें बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता था एज ए प्लेयर के रूप में, यानी कि वो तीनों पैरों को अच्छे से चला सकते थे। चाहे वो जब वो फुटबॉल खेलते थे, सॉकर खेलते थे, तो वो उस टाइम उसका यूज़ कर सकते थे। अब देखते हैं और अगर फिर अगला fact, ल्यूथोलिन ऑफ गनंग रपत मलेशिया, ठीक है, ये मलेशिया की घटना है, मलेशिया देश की, ठीक है। यहाँ पे कौन है, एक व्यक्ति हैं लियोथॉनलिन, can lift more than sixty pounds of weight attached to a metal plate against his chest of stomach और स्टमक। अच्छा, ये क्या कर सकते हैं, सिक्सटी पाउंड तक के वेट को, अ, अपने बॉडी में चिपका करके उठा सकते हैं, ठीक है। ये मैग्नेटिक मैन कहे जाते हैं, ठीक है। Lin is a seventy one year old and is called the magnet man. इनको मैग्नेट मैन कहा जाता है, ये इकहत्तर साल के हैं। Nuts, bolts and tools can be seen dangling, dangling from his bare chest. इनके सीने पे क्या करते हैं ये, नट्स को, बोल्ट्स को लटकाए रहते हैं, ठीक है, टूल्स वगैरह को। देख, देख सकते हैं आप यहाँ पे पिक्चर में, आप देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, इस पिक्चर में देखिए, है ना, इन्होंने आयरन है, चम्मच वगैरह ये सब सारे चीज़ लटका के रखे हुए हैं, है ना। In 2001 he pulled a car hooked to chain attached to a plate stuck to his chest. इन्होंने क्या किया था, एक प्लेट को अपने सीने में चिपकाया और इन्होंने कार तक को भी खींच लिया था उसमें से, है ना, यानी कि, अ, उसमें फंसा के उसको खींचे थे रस्सी से। All the three sons of Lin and his two grandchildren also have the magnetic ability. देखिए इनके तीन बच्चे हैं, तीनों बच्चों में भी यही ऐसी पावर है, उनमें भी मैग्नेटिक फील्ड वाला, और साथ ही साथ इनके जो नाती हैं, दो नातियाँ हैं, उनके भी, उनके पास भी ये शक्ति है, ठीक है, अमेजिंग फैक्ट है ये। अब कॉन्टेस्टेंट थ्री देखते हैं, द मडी सीन, ठीक है, इसको सॉरी इस स्कॉट्सडेल एरिजोना। देखिए यहाँ पे क्या होता है, एरिजोना है एक, एक देश है, शहर है, तो यहाँ पे एक जगह है स्कॉट्सडेल एरिजोना में। Organise the mighty mud mania, ठीक है, यहाँ पे एक क्या होता है, एक, एक फेस्टिवल होता है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, mighty mud mania festival. Every year, हर साल इसे आयोजित किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है इसे। People sling mud on each other, लोग इसमें क्या करते हैं, एक दूसरे के ऊपर मिट्टी फेंकते हैं, फिर लेपते हैं। In the month of July, जुलाई के महीने में खेल, खेल होता है।
Kids of all age slip and slide over mud filled tunnel. Tunnel में क्या होता है, बहुत सारी मिट्टी भरी होती है जिसमें बच्चे लोग क्या करते हैं, वहाँ पे फिसलते हैं, ठीक है, और खेलते हैं, मज़े लेते हैं। More than 240,000 pound of mud is prepared for this event. ठीक है, इस इवेंट के लिए कितना मिट्टी तैयार किया जाता है, 2,40,000 पाउंड मिट्टी को प्रिपेयर किया जाता है, तैयार किया जाता है इस खेल के लिए। चलिए अब एक लास्ट फैक्ट बचा हुआ है, इसे भी देख लेते हैं। Elephant in Myanmar are very clever. Myanmar के जो हाथी होते हैं वो बहुत क्लेवर होते हैं। They stuff the bells hanging around their necks with mud. अच्छा, वो लोग क्या करते हैं, हाथी लोग क्या करते हैं, उसमें उन वहाँ पे जो घंटी वगैरह लगी रहती है, फिर उन पे जो घंटी बांधी जाती है उसे लोग क्या करते हैं, मिट्टी में डुबो करके उसे सुखा लेते हैं, जिससे क्या होता है वो घंटी बजती नहीं है ना। They do this so that bell won't ring, है, इससे ये ऐसा इसलिए लोग करते हैं ताकि घंटी ना बजे और वो क्या कर सकें, they can the quickly steal banana from farms at night, ताकि वो लोग रात को बनाना के जो खेत होते हैं वहाँ से आसानी से बनाना खा सकें चुरा करके। नाउ जज फॉर योरसेल्फ, अब आप लोग डिसाइड कीजिए the best of this three is, इनमें से जो बेस्ट फैक्ट आपको कौन सा लगा, इन तीनों फैक्ट में से कौन सबसे बेस्ट फैक्ट लगा आप बताइए। ठीक है, अपने हिसाब से यहाँ पे लिख सकते हैं आप, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक क्या दिया हुआ है, यहाँ पे खाली जगह दिया हुआ है, यहाँ पे आप लिख सकते हो। ठीक है, तो ये लेसन यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत ही मज़ा आया इस लेसन में, है ना, अलग अलग अमेजिंग फैक्ट आपको जानने के लिए मिले इसमें। तो उम्मीद करता हूँ ये लेसन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको समझ नहीं आया तो एक बार फिर से देखिए वीडियो को, या फिर मुझे कमेंट कीजिए यदि मैं कुछ गलती कर रहा हूँ तो, है ना। और तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।